learn easy channel के न्यू वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए आपको करना होगा learn easy चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिए। अब आपको जो भी न्यू वीडियोस अपलोड होंगे उनकी जानकारी यूट्यूब आप तक फ़ौरन पहुंचा देगा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है learn easy के चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त मसूद अहमद शमसी। तो आप सभी जानते हैं कि world cricket 2021 रिलीज हो गया है और मैं इसका छोटा सा रिव्यू लेकर आया हूं, जिसके अंदर मैं आपको पूरे गेम की सारी डिटेल, सारे फीचर्स के बारे में बता दूंगा फटाफट, और साथ ही जानेंगे इसके अंदर कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है और इसमें टाइमिंग कौन से तरीके से आप कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गेम का फीचर कुछ इस तरीके का होने वाला है। सामने आपको कुछ ऐड देखने को मिलेंगे, जो भी इस गेम के अंदर न्यू फीचर्स हैं वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको तीन फीचर लेफ्ट साइड में मिल जाते हैं, एग्जीबिशन, टॉन्ट और स्टेडियम। पूरी डिटेल में बात करेंगे आगे। उसके बाद में आता है कस्टमाइजेशन का। यहाँ पर आपको प्लेयर्स और एम्पायर और चेयर लीडर्स को फुली कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद आता है गोल्ड पास का, ये आप खरीद सकते हैं, इसमें आपको और एक्स्ट्रा फीचर्स मिलने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको होम, गेम मोड, शॉप और हेल्प का फीचर मिल जाता है। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है जो सारे के सारे गेम्स में अवेलेबल होती है, लेकिन यहाँ पे जो सेटिंग्स है उसके अंदर अभी बहुत सारी चीज़ें लॉक पड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पे कंट्रोल की बात करें तो यहाँ पे चार कंट्रोल आपको मिलेंगे, लेकिन ये सीजन टू के अंदर आएंगे और ये भी लॉक है। बाकी ये जो साउंड है ये आपका एनेबल है, लेकिन इंग्लिश कमेंट्री आपको मिलेगी, हिंदी कमेंट्री सीजन टू के अंदर आएगी। ग्राफिक की बात करें तो ग्राफिक अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं है, वही लो, मीडियम और हाई यहाँ पर ग्राफिक होने वाले हैं, लेकिन अभी सीजन टू में आपको देखने को मिलेंगे। कैमरा एंगल यहाँ पर दो होने वाले हैं और उसी के साथ में यहाँ पे कट सीन अवेलेबल है, तो कट सीन को आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे फीचर आपको अनलॉक मिलेंगे सीजन टू में। अब हम बात करते हैं ऐसे फीचर की जो बहुत ज़्यादा हाइप था, वो था यहाँ पर इमोट्स, जो कि टॉन्ट के नाम से इसमें दिए गए हैं। यहाँ पर जब भी आप अगर बैट्समैन हैं सिक्स लगाएंगे तो आपको ये इमोट्स करने का मौका मिलेगा। आप अपने हिसाब से इमोट्स को बाय भी कर सकते हैं और इसमें आपको डायमंड लगेगा। आपके पास डायमंड है तो आप डायमंड से बाय कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर परचेज भी कर सकते हैं। चालीस, छः सौ और एक हज़ार तक के यहाँ पर पूरा पैक आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर अब बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ की जो अभी तक किसी गेम में देखने को नहीं मिली है। ये स्टेडियम कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है। इसके अंदर आप अपने हिसाब से स्टेडियम्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। वैसे इसके अंदर बाकी स्टेडियम्स लॉक हैं, लेकिन जो भी अनलॉक है उनमें से आप किसी भी एक को चूज़ कर सकते हैं और चूज़ करने के बाद में उसको आराम से कस्टमाइज कर सकते हैं। स्टेडियम्स नहीं, स्टेडियम के बाहर की चीज़ों को भी कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर राइट साइड में आपको एक लिस्ट मिलेगी जिसके अंदर जो भी चीज़ आप बदलते हैं उसका कुछ आपको ख़रीदना पड़ेगा, जैसे कि कोइंस हो गए तो उससे आप यहाँ पर स्टेडियम्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि आपको स्टैंड बढ़ाने हैं तो वहाँ पर ऊंचा करना है, कुछ स्टेडियम्स में बदलाव करने हैं तो वो आप कर सकते हैं, उसके लेवल बढ़ा सकते हैं। ग्राउंड के अंदर जो ग्रास होती है उसको शेड दे सकते हैं, उसको अलग-अलग डिज़ाइन बना सकते हैं। बाहर की सिटी जो है वो भी आप बदल सकते हैं।
तो ये एक अलग चीज़ है जो अभी तक किसी गेम में नहीं आई है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ लगी। और साथ ही साथ जो फ्लैट लाइट्स हैं उनके टाइप आप बदल सकते हैं, उनको बुझा और जला सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो अभी तक मुझे सबसे बढ़िया लगी। बाकी आप यहाँ पर जो ग्राउंड पे जो रोप लगी होती है, बाउंड्री होती है, उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी बात करते हैं यहाँ पर प्लेयर्स कस्टमाइजेशन की, तो यहाँ पर जो भी टीम आप लेते हो, इंडिया से लेके बाकी सारी कंट्रीज़ की टीमें, उनको आप, उनके प्लेयर्स को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो बहुत आराम से। उनके चेहरे की बनावट, उनके हेयर से लेके उनकी ब्रीड, तो जो दाढ़ी मूछें हैं, सारी चीज़ें आप बदल सकते हो। उनके जो स्लीव है वो फुल स्लीव या हाफ स्लीव कुछ भी रख सकते हो। बूट के कलर्स, बूट के टाइप आप बदल सकते हो। हेलमेट किस तरीके का आपको लगाना है मैच में वो आप कर सकते हो। हेड बदल सकते हो। और यहाँ पर काफ़ी सारे जो है बैट भी आपको फ्री में मिल जाएंगे कस्टमाइजेशन में। उसके बाद में गॉगल्स वगैरह, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ पर कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, जिन लोगों को ये चीज़ों में मज़ा आता है तो ये गेम उनके लिए बहुत मस्त होने वाला है। उसी के साथ में यहाँ पर एम्पायर को भी बख्शा नहीं गया है, उनको भी आप बदल सकते हो अपने हिसाब से कि आपके पसंद के एम्पायर होंगे, उनके सर पे बाल होंगे कि नहीं होंगे। उसी के साथ में चेयर लीडर्स, आप अपने चेयर लीडर्स को भी यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, उनकी ड्रेस से लेके उनके बूट से लेके। उसके अलावा भी बहुत सारे यहाँ पर कस्टमाइजेशन ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। आप अपने हिसाब से जिस तरीके का चाहें वैसा कस्टमाइज कर सकते हैं। और एक चीज़ और है, यहाँ पर हाइट को भी एडजस्ट कर सकते हैं और फिजिक्स को भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसका भी ऑप्शन आपको दिया गया है। तो अब हम चलते हैं अपने मेन फीचर पे जो कि इस गेम की जान है, जो कि है एग्जीबिशन। एग्जीबिशन में आपको पाँच, दस और तीन ओवर का मैच आपको मिल जाता है। मैच शुरू होने से पहले आप पैटर्न बदल सकते हैं, प्लेयर्स की जितने भी ड्रेस है उसके कलर, पैटर्न वगैरह बदल सकते हैं। यहाँ से भी आप अपने पिच टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर बाकी चार वेदर आपको दिए गए हैं, day, cloud, night and dark वाला फीचर, तो अच्छी चीज़ है। उसी के साथ में यहाँ पर आपको और भी चीज़ें मिल जाएंगी जो कि गेम के अंदर देखने को मिलेंगी। तो चलिए हम लोग गेम चालू कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं टॉस की। तो टॉस यहाँ पर मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, तो ये आप देख सकते हो कि किस तरीके का टॉस हो रहा है, आप देख ही चुके होंगे। लेकिन दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बतानी है, वो ये है कि इसके अंदर जो टाइमिंग मैकेनिज्म है, यानी कि जिस तरीके से आपको टाइमिंग करना है, वो बिल्कुल same to same epic cricket वाला है। तो अगर आप इपिक क्रिकेट खेले हो कभी या आपने कभी टाइमिंग करी है तो आपको ये गेम खेलने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप आराम से सिक्स या फोर लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और देख लीजिए, पहले हम बात कर लेते हैं टॉन्ट की। तो ये इमोट है टॉन्ट का, और ये टॉन्ट का इमोट आप कर सकते हो जब आप सिक्स लगाते हो अपने बॉलर को चढ़ाने के लिए।
तो हम बात कर रहे थे टाइमिंग की, तो टाइमिंग एक बहुत बड़ी चीज़ है इसके अंदर। अगर आपने इपिक क्रिकेट खेला है तो आप इसमें टाइमिंग आराम से कर सकते हो, लेकिन अगर आपने नहीं खेला है, आपको नहीं पता है तो मुझे बताइए कमेंट में, और मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा और आपको बता दूंगा इसमें किस तरीके से आप टाइमिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक देखा जाए तो काफ़ी अच्छे यहाँ पर शॉट आपको देखने को मिलते हैं। जिस तरीके से आप डब्ल्यू सी सी थ्री के अंदर या डब्ल्यू सी सी टू के अंदर शॉट लगाया करते थे, थ्री सिक्सटी शॉट आप चारों तरफ लगा सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखें तो सारी तरफ शॉट लगाने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। और यहाँ पर फील्डिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलती है जैसे डब्ल्यू सी सी थ्री के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें फील्ड सेटअप की, तो फील्ड सेटअप के अंदर आपको प्रेजेंट और मैनुअल का फीचर मिल जाता है, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है मैनुअल के साथ में वो काफ़ी अच्छा नहीं रहा। मैनुअल फीचर में मुझे बहुत दिक्कत हुई, मैंने एक फील्डर ही यहाँ पर मूव करवा पाया इसके अंदर, लेकिन बाकी फील्डर मैं मूव नहीं करवा पाया। तो इसके अंदर काफ़ी दिक्कत है और साथ ही बॉलिंग करना काफ़ी मुश्किल है। आप अगर अच्छी टाइमिंग कर लेते हो तो आप भी सिक्स लगा सकते हो और जो अपोनेंट है वो आपके ऊपर दनादन सिक्स लगाएगा। और उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैनुअल फील्डिंग का भी फीचर और कुछ अलग टाइप का मैनुअल फील्डिंग आपको इसमें देखने को मिलेगी। तो मेरे हिसाब से रियल क्रिकेट, डब्ल्यू सी सी थ्री और इपिक क्रिकेट और बाकी गेम्स के अंदर जो चीज़ें हैं उन सभी को एक जगह पे इकट्ठा करके कुछ ना कुछ झलक आपको उन गेम्स की इस गेम के अंदर दिख जाती है। और आप क्या मानते हो मुझे ज़रूर बताना। और हाँ, अगर टाइमिंग से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताना, मैं इसके ऊपर वीडियो लेकर आ जाऊंगा। अब आप ये बताइए वीडियो कैसा लगा, और पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके के वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।